दोस्तों, आज हम बात करने वाले उज्ज्वला योजना के विषय में। फ्री गैस सिलेंडर पहली किस्त अगर आपकी नहीं आई है तो आपको कुछ काम करने होंगे और आपको स्टेटस चेक करके दिखाऊंगा कि किन वजह से आपकी पहली किस्त नहीं आई। आपको पता होगा मोदी सरकार ने तीन मुफ्त में गैस सिलेंडर देने का ऐलान किया था और साथ ही साथ पहली अप्रैल की किस्त आ चुकी है और लोग गैस सिलेंडर अपना ले भी आए हैं। लेकिन बहुत से ऐसे लोग अभी भी हैं जिनका अप्रैल मंथ का मतलब पहली किस्त के पैसे नहीं आए हैं। इस स्कीम के तहत ये होना था कि गवर्नमेंट ने ये ऑर्डर दिया था कि एडवांस में पैसे जितने भी उज्ज्वला योजना के लाभार्थी हैं उन सभी को एडवांस में गैस का जो भी प्राइस हो, करंट प्राइस, वो अकाउंट में भेजा जा रहा था और उन पैसों को निकाल कर वो अपना गैस सिलेंडर रिफिल करा रहे थे। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका अभी तक पहली किस्त नहीं आई है। अप्रॉक्स आठ सौ पैंतालीस रुपये के क्रेडिट हो रहा था क्योंकि 845 का सिलेंडर मिलता है, लेकिन वो पहली किस्त नहीं आई। तो कैसे आप चेक करेंगे और क्या रीज़न है और कैसे आपको उसमें सुधार करके अपना पहला किस्त मंगवा सकते हैं। तो इस बने इस वीडियो में लगातार मैं हूं पवन झागड़े और आप देख रहे हैं दोस्तों अपना चैनल helpinhindi. अगर ये वीडियो मोबाइल फ़ोन पर वॉच कर रहे हैं तो सबसे पहले हमारी वीडियो को आप लाइक कर दें इस लाइक के बटन पर क्लिक करके, और इस सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन प्रेस करें, ये बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। इससे बेनिफिट ये हुआ कि जब भी मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा तो आप तक हमारा इन्फॉर्मेशन पहुंच जाएगा और आप हमारी वीडियो को वॉच कर पाएंगे। तो फुल डिटेल जानने के लिए आपको आ जाना है एक वेबसाइट पर जिसका नाम है माई एल पी जी। आप कोई ब्राउज़र ओपन करिएगा और माई एल पी जी जैसे ही आप लिखेंगे तो वहाँ पर एक वेबसाइट ओपन होकर आ जाता है my L P G dot in का। तो जैसे आप किसी ब्राउज़र में माई एल पी जी लिखेंगे तो यहाँ पहली वेबसाइट आ जाती है my L P G dot in. तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आप इनका इंटरफेस ओपन होगा। फिलहाल मेरा नेट दोस्तों थोड़ा स्लो चल रहा है, इस वजह से वेबसाइट पूरी ओपन नहीं हो पा रही है। और जैसे यहाँ पर आप पूरा ये ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको साइड में तीन सिलेंडर दिखेंगे। आपको भारत गैस का सिलेंडर दिखेगा, इंडेन का दिखेगा और एचपी का दिखेगा। तो जिस गैस में, जिस एजेंसी में आपका कनेक्शन हो उस गैस सिलेंडर के ऊपर आपको क्लिक करना। मैं यहाँ पर एग्जांपल दूंगा भारत गैस का। तो भारत गैस के सिलेंडर पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे भारत गैस के सिलेंडर पर आप क्लिक करेंगे तो आप भारत गैस की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे, या तो आप डायरेक्टली भारत गैस की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आ सकते हैं। यहाँ पर जैसे आते हैं तो आपको देखिएगा यहाँ पर मल्टीपल्स ऑप्शन मिल जाते हैं और सबसे पहले एक ऑप्शन मिलता है गिव फीडबैक। इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो गिव फीडबैक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक फिर से विंडो ओपन होगा। वहाँ पर आपको अपनी एलपीजी आईडी या अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या अपने जो भी आपका एजेंसी होता है उसके अकॉर्डिंग नाम सर्च कर सकते हैं। देखिएगा यहाँ पर ओपन होकर आ गया। Are you Bharat gas connection consumers, तो यस आपको रहने देना। आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर मतलब जिससे आप अपना सिलेंडर बुक करते हैं वो डालकर आप डिटेल चेक कर सकते हैं, अथवा एलपीजी आईडी या आप directly state, district, distributor, LPG consumer number ये सब डालकर चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ बात करूँगा, यहाँ पर मोबाइल नंबर डालूंगा तो यहाँ मोबाइल नंबर डालकर और नीड फीडबैक टाइप में आप कंप्लेन पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फ्री पूरा डिटेल ओपन होकर आ जाएगा उन कस्टमर का जिनका भी आप डिटेल यहाँ पर चेक करना चाहेंगे। तो यहाँ पर देखिए कि सारी सब्सिडी जितनी भी बता रहा हूँ कि सब्सिडी आ रही है वो सबको दिखा देता है। पहली बात तो ये ये देखिए सब्सिडी अमाउंट जो भी क्रेडिट होता है उनके अकाउंट में दिखाता है। अब मैं बात करूँ, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिल जाता है click here to view A C T C oblique B C T C mapping status. इस पर आपको क्लिक करना होगा और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा एक इंटरफेस ओपन होकर आए जाए आएगा। एक आप हो सकता है आपसे कैप्चा मांगे तो कैप्चा डालने के बाद यहाँ पर एलपीजी आईडी आपको पूरी डिटेल दिखाएगा, कंज्यूमर नंबर दिखाएगा, कंज्यूमर नेम दिखाएगा। मैंने काफ़ी चीज़ें हाइड कर रखी हैं दोस्तों, और डिस्ट्रीब्यूटर नेम दिखाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए Aadhaar linking status in LPG ये आपको शो करेगा और यहाँ पर ग्रीन कलर का एक आपको बॉक्स दिखता है, राउंड सर्कल दिखता है और यहाँ पर नीचे लिखा होगा Aadhaar number is this available on this. मतलब का अगर आपको यहाँ पर ग्रीन कलर का दिख रहा है तो आप, आपका मतलब है कि जो आपका एलपीजी कनेक्शन उसमें आपका आधार कार्ड लिंक है। अगर रेड कलर का दिखता है तो आपका आधार कार्ड वहाँ पर लिंक नहीं है। साइड में आपको एक और इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, Aadhaar linking status on bank as per NPCI. मतलब कि जो आधार कार्ड आपका बैंक में जो आपने एलपीजी के गैस कनेक्शन कराते समय अकाउंट नंबर दिया था, उस अकाउंट नंबर में आपका आधार भी मैप है। इसका ये मतलब है अगर ग्रीन कलर का यहाँ पर डेटा बनकर आ रहा है। और एनपीसी स्टेटस क्लिक here पर क्लिक करेंगे। मैं अभी इन ऑप्शन को आपको बता देता हूँ। बैंक का यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा है, बैंक अकाउंट स्टेटस, इनको देखने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो बैंक का नेम यहाँ पर देखिए आता है, लास्ट अपडेट आएगा और एनपीसी स्टेटस कब से आपका ये एक्टिव है, तो पूरा डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब मैं बात करूँ, अगर आपका पहली किस्त नहीं आया तो उसमें कारण हो सकता है दो। पहला कि आपके एलपीजी कनेक्शन में आपका आधार कार्ड नंबर ना ऐड हो तो यहाँ पर रेड कलर का दिखा रहा होगा। सपोज दैट ये तो ग्रीन कलर का बट साइड वाला मतलब बैंक में आपका आधार कार्ड नंबर ना ऐड हो किसी कारणवश, तो अगर आपका इन दो में से कोई भी एक प्रॉब्लम दिखा रहा है, कोई भी एक रेड कलर का बॉक्स दिखा रहा है, तो अगर आपका एलपीजी कनेक्शन में आधार नहीं लिंक है तो आपको अपने जो आपका डिस्ट्रीब्यूटर है, मतलब कि गैस डिस्ट्रीब्यूट करता है, वहाँ पर जाना होगा और आपको आधार कार्ड वहाँ पर लिंक कराना होगा। अदरवाइज अगर आपके बैंक वाले कॉलम में दिखा रहा है कि आधार इज़ नॉट रजिस्टर्ड, तो आपको अपने बैंक जाना होगा और उसमें जो आपने एलपीजी कनेक्शन कराते समय अपना बैंक अकाउंट दिया था, वही बैंक अकाउंट में आपको अपने आधार कार्ड नंबर ऐड कराना होगा। तो जब ये दोनों चीज़ें आपका आप ऐड हो जाती हैं, आफ्टर दैट आपका जो भी पैसा सब्सिडी की बात करें या फ्री वाले गैस कलेक्शन की बात करें, वो सभी पैसा आपका आना स्टार्ट हो जाएगा। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम्स है, और एक मैं अपडेट देना चाहूँगा आपका सेकेंड किस्त, क्योंकि आज तीस अप्रैल है, लास्ट डेट है, और कल से मई स्टार्ट हो जाएगा, आपका अप्रॉक्स पाँच मई तक सेकेंड किस्त का पैसा भी आ जाएगा।
अगर आपके अकाउंट में दोनों स्टेटस दिखा रहे हैं तो आपका पैसा आया होगा, आप चेक करिएगा और अपने सिलेंडर का रिफ़िल कराएं जो गवर्नमेंट आपको कर, करने को बोल रही है। तो प्लीज़ ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। साथ साथ अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर कोई भी आपका अदर डिटेल है, मैंने यहाँ पर एग्जांपल लिया भारत गैस का, आप same to same Indane HP का भी इसी तरीके से चेक कर सकते हैं। फिलहाल मेरे पास भारत गैस का कनेक्शन था तो मैंने सारी इन्फॉर्मेशन आपको लाइव करके दिखा दी। तो ये पूरा अपडेट था, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और हमारे चैनल से आप लगातार जुड़े रहें। Thanks for watching.